नवरात्रों का आज है भक्तो नावा दिन माता से धी दात्री का करेंगे सब पूजन के भक्तों करेंगे सब पूजन नवदुरगा का नवा रूप है सिधी दात्री माता नवदुरगा का नवा रूप है सिधी दात्री माता नोवे नवरू त्रेवे इनको ही पुझा जाता के भक्तों इन्हें पुझा जाता सिद्धिदात्रि माता की है चवी बड़ी ही न्यारी कमल पुष्प है आसन इनका चार भुझा धारी के माता चार भुझा धारी उपर वाली दाहिनी भुझा में जिनके सुदर्शन साजे नीचे वाली भुझा में ने भत्तों गदाबिराजे देखो भत्तों गदाबिराजे और उपर की बाई भुझा में माने शंक लिया है नीचे वाली भुझा देखो कमल का पुष्प खिला है रूप अलोकिक इनका भत्तों बड़ा निराला है शीश पेन के बुकुट सजा और गले माला है गले में मुतियन माला है सिधी दात्री नाम को अपने करती सार्थक है उनकी भगती जो करता होता साधक है सिधी दात्री माता को जो सचे मन से ध्याए सभी सिधी यून भगतों को अति शीक्र मिल जाए पहली सिधी को कहते अणिमा दूसरी महिमा है तीसर सिधी है गर्मा और चौथी लगिमा है पांचवी सिधी है प्राप्ती और प्राकम में छटवी है इशित्व सिधी सात्वी और वशित्व आठवी है आठों सिधियां ये मा की है सिधियां सारी से थी दात्री माता करती प्रदान जिन भक्तों पे प्रसन हो जाए देती सभी वरदान भक्तों को देती सभी वरदान ब्रम्हा वेश्नु शिव शंकर भी करते इने नमन है सेधियां दात्री माता की महिमा वेदों में वरणन मिलता वेदों में वरणन है भोले नात ने अरधनारीश्वर जब है रूप बनाया सिधिय दात्री के रूप कही उनोंने ध्यान लगाया हत्तों उनोंने ध्यान लगाया सिधिय दात्री के बिना ये संभव कभी नहीं हो सकता आधा नारी बन गए भोले आधा हिस्सा नरका बन गया ब्रम्हा जी को भोले नात ने ये ही रूप दिखाया ब्रम्हा जी को भोले नात ने ये ही रूप दिखाया ब्रम्हा जी ने नर और नारी को तब भत तो बनाया तब ही ये संभव हो पाया नर और नारी से हुआ संभव स्रिष्टी का विस्तार सिधिदात्रि मैयों के महिवा बड़ी ही अपरम्हार है भतो बड़ी ही अपरम्हार सिधिदात्रि मैया के चर्णों में जो ध्यान लगाता उनके लिए संभव तो कुछ भी रह नहीं जाता ऐसी किरपा करती माता आठों से धिया और नोनि धिया और दस महा विधाए सिधिदात्रि के ध्यान से भतों सब मिल जाए सिधिदात्रि माता करती जिन पर है उपकार सिधिदात्रि माता करती जिन पर है उपकार भवसागर से उन भक्तों की होती नई आपार सदा ही होती नई आपार आज के दिन ही नवरात्रों का होता समापन है और भक्त करते इस दिन कन्या पूजन है के करते कन्या पूजन है कन्या पूजन से माता का मिलता है आशिरवाद अनधन के भंद और भरे रहे रहते है आबार सदा हो रहते है आबार हलवा पूरी चना माता को भोग लगाते है हलवा पूरी चना माता को भोग लगाते है कन्या को समझ के माता भोजन कराते है मया को भोजन कराते है इसके बाद फिर स्वयम भिव्रत को भक्त खोलते है माता के जे तोरे भी मिलके बोलते है भक्त सब मिलके बोलते है नौ दिन नवरात्रों का उत्सब माता की भक्ति का ध्यान करे इन दिनों वो मा आदिशति का भक्ति में हो जाता है ये सारा ही संसार भक्तों के घर में होती खुशियों की बोचार के होती खुशियों की बोचार माता हर एक रूप में करती भक्तों का मंगल है माता हर एक रूप में करती भक्तों का मंगल है माता के भक्तों का होता नहीं अमंगल है कदापी नहीं अमंगल है अपने भक्तों की रक्षा को रहती है तयार अपने भक्तों की रक्षा को रहती है तयार दानव दोष्ट जनों का करती मैया ही संहार को करती माता ही संहार सच्चे मन से करता भक्त जो माता को कभी आद सच्चे मन से करता भक्त जो माता को कभी आद सदा ही माता सुनती है भक्तों की फरियाद कि सुनती भक्तों की फरियाद सब भतों पर किरपा करना माता से धी दात्री आप ही जग जननी है माता आप ही जग निर मात्री माता आप ही जग निर मात्री तेरे चर्णों की धूल हमें जो माता मिल जाए ए जग जननी सफल ये जीवन अपना हो जाए ए जीवन सफल ये हो जाए हंस राज रिल हन हे माता तिर चर्णों का दास हंस राज रिल हन हे माता तिर चर्णों का दास अपने चर्ण में रखना मा इतनी है अरदास आप से इतनी है अरदास फोजी सुरेश भी महिमा तेरी करता रहे बखान मात शार दे इतना साथ बस देना वरदान मुझे मा देना यही वरदान कर दो